जन्मास्टमी की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुबकामना हैं पूरे 101 साल के बाद इस बार जन्मास्टमी पर बहुत ही सुब योग बन रहा है क्योंकि इस योग पर भक्त अपनी रासिय नुसार अगर भगवान सरिक्ष्न की पूजा करें तो उनकी हर मनोकामना पूरी और यह स्योग एक साथ जब मिल जाता है तब जयनती योग का निर्मान होता है और इस बार इसी योग में भगवान सरिक्ष्न का जन्मास्टमी मनाया जाएगा तो चले जानते हैं पहले कि अपनी अपनी रासी के नुसार आप भगवान सरिक्ष्न को क्या अर्पित करेंगे अगर आपकी रासी मेस है तो आप राधा कृष्न दोनों की ही मूर्ती का पूझा कीजिएगा आप उनको पहले जलसे असनान कराएं इसके बाद उनको लाल वस्तर पहनाएं या फिर आप चाहें ते कपड़ा उड़ा दे और कुम कुम का तिलक लगा कर माखन मिस्री का भोग लगा यानि अनार अर्पित करना है आपको जीवन की मुस्किलें कम होंगी जो ब्रिसब बाले हैं आप भगवान स्रीकृष्न का चांदी के वर्क से सिंगार करें उन्हें सफेद वस्तर सफेद चंदन अर्पित करें अब सहद दूद दही मकन और रसगुलनों का दूद से अशनान कराएं इसके बाद आप वस्तर पहना कर पीला चंदन अर्पित करें केले का भोग लगाएं सुखा मेवा दही का भोग लगाएं आपका जो इस समय आपके उपर धाया चल रहा है उससे मुक्ति मिलेगी और जीवन में सुकून आएगा करकर आसी बालों आ आप उन्हें सफेद वस्तर पहनाईए और नारियल जरूर रखियेगा पूजा में और केसर युक्त दूद का ही भोग लगाएगा तो आपका मन की चिंताएं मन की परिसानिया समाप्त हो जाएगी जो सिंग वाले हैं सहद और गंगा जल मिलाकर भगवान स्री किष्ण को अ करता चला जाएगा करने आब आलों आप राधा कृष्ण को दूद और घी से स्नान कराएं फिर उनको जल से स्नान कराएं अच्छे से पोचें और हरे रंग के वस्तर पहनाईए फिर उनको सुखा मेवा दूद इलैची लॉंग का भोग लगाएं तो जीवन की जो परिसानी है वो समाफ्त होगी और जीवन में जो टेंसन है उससे मुक्ती मिलेगी तुला वालों आप राधा कृष्ण को दूद और चीनी से स्नान कराएं या दूद में चीनी डालकर और फिर जल से स्नान कराकर पोच कर उनको केसरिया या गुलाबी रंग का वस्तर पहना कर केले का भोग लगाएं सुखा मेवा का भोग लगाएं दूद की बनी मिठाई का भोग लगाएं या फिर माखन मिसरी का भोग लगाएं या आप घी का भी भोग लगा सकते हैं आप चाहें तो सारे चीजों का भोग लगाएं या कोई एक चीज का आपके सनी के जो आपके उपर धह चल रही है उससे राहत मिलेगी बिस्चिक वालों स्री बांके बिहारी भगवान स्री कृष्ण को दूद दही सहद चीनी जल से स्नान कराईए और फिर उनको आप सुद्ध जल से स्नान कराकर लाल बस्तर पहनाएं और गुड और नारियल से बनी मिठाई या फिर आप मावा का माखन का दही का कोई भी एक चीज का भोग लगा दे तो आपके जीवन में जो अभी परिसानी चल रही है उससे आपको मुक्ती मिलेगी धनूबालों भगवान राधाकृष्ण को पहले दूद से असनान कराईएगा फिर सहत से कराईए फिर जल से कराकर उनको पोच कर पील भाएं दे रहा है उससे मुक्ती मिलेगी और संतान सुक्की प्राप्ती होगी मकरवालों भगवान स्री कृष्ण को गंगा जल से असनान कराईए और उन्हें नारंगी यानि गेरुआ बस्तर पहना कर मीठा पान खिलाईए मिसरी खिलाईए जो साड़े साती का दंस है जो परेशान है आप जो चारो दिसाओं से आप लगता है दुखों से घिर गया है उनसे आपको मुक्ती मिलेगी कुंभवालों भगवान स्री कृष्ण राधाची को सहद दही दूद चीनी और फिर जल से सनान कराईए दूद से भी सनान कराना है और उनको जल से असनान कराकर अच्छे से पोच कर ब्लू कलर यानि नीले रंग का वस्तर पहना कर ड्राइफ फ्रूट यानि सुखा मेवा लाल मिठाई बालू साही वेगर का भोग लगाईए साड़े साती का जो सुरुवाती चरन है जो कस्ट दे रहा है उनसे रक्षा करेंगे क्योंकि सनी देब के अरादे भगवान स्रीकृष्ण है और जब भगवान स्री कृष्ण की सरन में आ जाते हैं तो सनिदेव खुद वखुद सांथ हो जाते हैं आप पर बुरा प्रभाव नहीं डालते जो मीन वाले हैं भगवान स्री कृष्ण राधा जी को सहद, दही, दूद, चीनी, जल से स्टनान कराएं और उन्हें पोचकर अ आने वाले समय में साड़े साती का दंस जिलना पड़ेगा, उसके लिए आप तयार रहेंगे, यानि उतना तकलीफ नहीं होगा जितना आप सूच रहें हैं, यह तो थी भगवान स्री कृष्ण को मनाने की बिधी, अपनी रासिये नुसार आप उन्हें क्या रपीत करें, कै ऐसे उनकी कृपा से सनीदे भी सांथ हो जाएं, अब जानते हैं कि इस जन्मास्टमी के दिन आखिर क्या करें कि जीवन के कस्ट मीटे, दुख मीटे, जब आप पूजा के समय भगवान स्री कृष्ण की पूजा करेंगे आधी रात में, जर्मोतसब जब मनाएंगे, तब उनको हर सिंगार का पुस्प जरूर अरपित कीजेगा, जिसे हम पारिजात का पुस्प कहते हैं, और संख में दूद भरकर काना जी को अरपित कीजेगा, और दूद में संबब हो, तो एक चुटकी केसर डाल दीजेगा, या फिर सहत डाल दीजे, इस से मालक्ष्मी और कामनाएं पूरी होगी, भगवान को चपन भोग लगाने लगाये जाते हैं, लेकिन चपन भोग लगाना हर किसी के लिए संबब नहीं है, तो चपन भोग ना लगाकर, अगर आप सिर्फ माखन मिस्री का तुलसी पत्ते के साथ भोग लगा देते हैं, तो आपको चपन ओम नमो भगवते वासु देवाये, ओम नमो भगवते वासु देवाये का जब खूब करें, एक ग्यारा बार तुलसी जी की परिक्रमा करें, कर्ज से मुक्ति मिल जाने में आसानी होगी, अगर आप चाहते हैं मालक्षमी आपके घर में आ जाए, धन की मुस्कलें दूर हो होगी, आर्थिक समस्याएं दूर होगी, और अगर आप संतान की प्राप्ति चाहते हैं, तो भगवान स्री कृष्ण को माखन मिस्री का भोग लगाए, और जो भी आपके घर में या आपके आसपास छोटे बच्चे हैं, यानि एक से पांस साल तक के बीच, उनको अपनी उ प्रमोसन चाहते हैं, तो आप छोटी कन्याओं को खीर खिलाइए, आर्थिक मुस्किलें बहुत जादा हो, तो जन्माश्टमी के दिन गाय बचले की मूर्ती लाइए, और पुजा अस्थान में रखकर नियमीत रूप से पुजा करें, तो धन की मुस्किलें दूर हो जाती है, इस जन्माश्टमी के दिन बहुत सारे प्रियोग हैं, लेकिन अब जानते हैं, घर के बुखे दरवाजे के बाहर ऐसा क्या फेके, क्या डाल दें, कि मुस्किलें कम हो जाए, क्योंकि निगेटिव एनरजी, नकात्म कूर्जा अगर बढ़ गई है, सुक्स्टैन खो गय है, तब पीली सरसों के दाने एक चुटकी लेले, अपने घर की छट पर पूरे घर में घूम ले पहले, फिर ले जाकर फेक दें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाए, और तिप्त आत्माय सांत हो जाएगी, और जीवन में कभी कस्ट नहीं आएंगे, ना ही मुस्किलें पर सब्सक्राइब का लिंक आपको डिस्क्राइब मिल जाएगा, फिलर भी दालेंगे, अपनों से सेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, हर-हर महादेव कमेंट में जरू लिखे है, धन्यवाइब